हेलो, नमस्कार, COVID-19 के इस मुश्किल घड़ी में बच्चों, हम सबी लोग अपने घरों में रहकर कारे करने के लिए थुड़ा मजबूर हैं, लेकिन मुबे महानगर पालिका ने आपको घर बेटे ही पढ़ाने या यूँ कहें, अध्यान करने का एक मौका दिया है, जो कि हमारे महानगर पालिका के चैनल दोरा आपको वीडियो के रूप में लेसन प्रसारित किया जाएगा, और उस लेसन के जो विशह हैं, वो आपके स्क्रिन पर दिखाए देंगे, और उसके टॉपिक भी आपको स्क्रिन पर ही दिखाए देंगे, चलिए शूर रेंगे, हम आज का अपना लेसन, तो आपके स्क्रीन पर आज की कक्षा चठी और आज का विशे गणी और गणी त्विशे में हमारा आज का जो पाठ होगा आपके पाठे पुस्तक से पार्ट तीसरा पुनांग संख्याएं इंटीजर्स और इस पार्ट के अंतरगर्थ आज हम जिस घटक पर चर्चा करेंगे वह है पुनांग संख्याओं का जोड़ और मैं हूँ आपका वर्च्वल मार्क दर्शक अजे कुमार मौरिय एमसी जी अम वर्च्वल क्लासरूम दाधर से चलते हैं अपने टॉपिक की ओर और इसके पहले हमने जाना है पुनांग संख्याएं या पुनांग संख्या समू क्या है तो यह समू जो है प्राकिट संख्या पुन संख्या जीरो और रडात्मक प्राकिट संख्या इन सब को मिला कर यह एक समू बनता है धनात्मक रडात्मक और पुन संख्या मिला कर पुनांग संख्या या इन टीचर्स का समू बनता है यह हमने अपने पिछले लेसन में जाना है और हमने ये भी देखा कि पूणांख संख्याओं को संख्या रेखा पर कैसे दर्शाती हैं किसी भी रेखा पर एक बिंदु कहीं पर जिरो लेकर उसे हम आरम बिंदु या मूल बिंदु कहते हैं उस संख्या रेखा मohl बिंदु के राइट साइड में दाहिनी और समान दूरी पर हम बिंदु बनाते हैं और उनके निर्देशांग लिखते हैं धनात्मक रूप से याने प्लस 1, प्लस 2, प्लस 3 तो राइट साइड की संक्याइ धनात्मक बढ़ते क्रम में और उसी तरह left side में zero से left में घर्टे करम में minus one, minus two, minus three इस करम में संख्याय लिखी जाती है तो यह left side byor की संख्याय हैं जोकी औरनात्मक हैं तो औरनात्मक संख्याय और बीच में एक आरब बिंदू शून्य होता है तो शुन्य न तो धनात्मक है और नहीं धनात्मक होता है यह हमने पहले ही जाना और हमने यह भी जाना बच्चो कि किसी संख्या के सामने अगर धन का चिन्न न लगा हो तो भी वह धनात्मक संख्या ही होती है जैसे च और धन च दोनों समान है यह नियम शुन्य को छोड़ कर लागो होगा शुन्य के सामने ना तो धनात्मक होता है ना निलात्मक होता है तो संख्या चिन्न ना हो किसी संख्या के सामने तो वह धनात्मक माना जाता है इतनी सब जानकर्याम ने अपने पहरे लेसन में ली थी आज हम देखेंगे हमारा आज का चर्चा है वह है पुणाम संख्याओं का संख्या रिखा द्वारा जोड Addition of integers using number line चले शुरू करते हैं बहुत ही मज़ेदार रहिए है धनात्मक संख्या जोड़ना पहले शुरू करते हैं धनात्मक संख्या का जोड़ याने किसी संख्या में positive number को जोड़ना है Addition of positive number तो संख्या रिखा से कैसे जोड़ेंगे For example, 1 plus 5 एक धन 5 याने धन 5 संख्या जोड़नी है तो पहले हम number line को देख लेते हैं बीच में मोल बिंदू, हरम बिंदू 0 और उसके राइट में धनात्मक संख्या है प्लस 1, प्लस 2 इस तरह से होता है, हमेशा की तरह और लेफ्ट में रिदात्मक संख्या है माइनस 1, माइनस 2 इस तरह से क्रम में लिखा होगा अब हमें शुरू करना है जोड़ इस number line के साहता से तो सबसे पहले किस में जोड़ना है तो पहला है एक, एक में जोड़ना है तो number line पे एक को खोजो कहां पर है तो हमने देखा वह number line पर एक यहां मिल गया हमें, हम वहां पर पहुँच गए अब हमें देखना है कि इस number line से कहां बढ़ना है एक पर तो हम पहुँच गए अब जोड़ना किसको है तो जोड़ना है प्लस 5, धनात्मक संख्या को जोड़ना है तो जब भी धनात्मक संख्या को जोड़ना होगा हमें right side में दाहिनी और बढ़ना होगा left से right side की और ही जाना होगा तो positive number को जोड़ना है तो हमेशा right side में बढ़ेंगे तो अब हम पहुचे हैं एक पर और बढ़ना है right side में कितना plus 5 याने 5 नमबर right side में शुरू करते हैं ये पहला ये दूसरा ये तीसरा ये चौथा और ये पाँच वा नमबर पहुच गए हम फिर से देखिए हम plus 5 है इसलिए 5 नमबर आगे बढ़ेंगे right side में ये पहला ये दूसरा ये तीसरा ये चौथा और ये पाँच हुआ और हम कहां पहुच गए वो नोट करना है 5 घर आगे तो हम जहां पहुचे हैं उसको नोट कर लो हमने कहां पहुचे हम plus 6 पर तो plus 6 ही क्या होगा हमारा उत्तर होगा answer होगा तो 1 plus 5 is equal to plus 6 एक धन पाँच बराबर 6 या धन च तो हमने यहां क्या देखा हमने देखा कि to add a positive number to the given number we move that many in it to the right on the number line from the given number याने हमें अगर धनात्मक संख्या जोड़नी है किसी संख्या में तो हमें उस संख्या से right side दाहनी और उतनी संख्या बढ़नी होगी ओके right side में बढ़ना होगा कब जब हमें positive number धनात्मक संख्या जोड़नी होती है चलिए एक दूसरा उधारन लेती है minus 5 plus 7 याने रिड़ 5 में धन 7 जोड़ना है तो यह हमारा संख्या रिखा जैसा कि हमेशा होता है 0 से right में धनात्मक संख्या है और 0 से left में धनात्मक संख्या होंगी ओके तो यह हो गया number line अब हमें शुरुआत कैसी करनी है तो शुरुआत है किस में जोड़ना है तो जोड़ना है minus 5 में तो हम number line पर minus 5 पर जाएंगे पहुच गए अब क्या करना है उसमें plus 7 जोड़ना है याने धनात्मक संख्या जोड़नी है तो हम 7 संख्या right side में बढ़ेंगे क्योंकि धनात्मक है हो तो right side में बढ़ना है क्योंकि plus 7 को add करना है तो हम 7 घर बढ़ेंगे ये पहला ये दूसरा तीसरा चौता पांचवा चट्ठा सातवा पहुच गए हम कहां पर plus 2 पर तो जहां पर पहुच गए वही हमारा एंसर है तो minus 5 में रिन 5 में धन साथ जोड़ेंगे तो धन दो प्राप्त होता है तो हमने जाना कि किसी भी धनात्मक संख्या को अगर जोड़ना है किसी संख्या में तो हमें राइट साइड में आगे बढ़ना होगा तो धनात्मक संख्या को जोड़ना हो हमेशा राइट साइड की और बढ़ते हैं दाहिनी और जाते हैं जैसा संख्या दी गई होगी उस हिसाब से तो यह हो गया धनात्मक संख्या का जोड राइट साइड में बढ़ना अब चलते हैं रिनात्मक संख्या का जोड एडिशन आफ निगेटिव नमबर तो यहाँ पर धन पांच में रिल्ड छ जोडना है तो एड माइनस 6 तो प्लस 5 चलिए देखते हैं यह नमबर राइन जैसा कि आपको पता ही है जिरो से राइट में धनात्मक संख्या है जिरो से लेफ्ट में निगेटिव नमबर धनात्मक संख्या है लिखे गई है तो शुरुआत कैसे करेंगे शुरुआत करेंगे जो पहली संख्या है प्लस 5 तो हम प्लस 5 पर चलते हैं सिधे प्लस 5 है यहाँ तो प्लस 5 पर हमारी चुड़िया बैठ गई अब कितना मूब करेगी और कहाँ तो हमें जोड़ना क्या है निगेटिव नमबर रिनात्मक संख्या धनात्मक होती तो राइट साइड में जाते है रिनात्मक है तो लेफ्ट में जाना है बाई और जाना है क्योंकि वह निगेटिव नमबर जोड़ना है और कितना घर जाना है तो 6 गर लेफ्ट में शुरू करती हैं तो ये पहला लेफ्ट दूसरा तीसरा चौथा पांच हुआ और ये चट्था 6 लेफ्ट पहुच गए हम और कहां पर पहुचे वी फाइंड नमबर माइनस 1 एट एक पोजिशन तो हमारा माइनस 1 जो पोजिशन है वही हमारा उत्तर हुआ तो प्लस 5 में माइनस 6 जोडने पर हमें क्या मिलता है माइनस 1 रिण एक मिलता है तो टो एड एड निगेटिव नमबर तो गिवन नमबर वी मूट एट में जोडने है तो हमेशा हमें बाई और जाना है लेफ्ट साइड में जाना है तो रिणात्मक संख्या है तो लेफ्ट में जाओ चलिए और एक उधारण प्लस 6 में माइनस 6 जोडना है चलिए तो पहले हमारा नमबर लाइन हम बना लेंगे तो नमबर लाइन पर 0 से राइट में प्लस 0 से लेफ्ट में माइनस निगेटिव नमबर तो इस बहुत से किस से प्लास 6 से जाएंगे प्लास 6 पर पहुच गए चुड़िया हमारी बैठ गई वहाँ पर अब इसको मूव करना है कहां मूव करना है माइनस 6 लिखा है तो 6 घर या 6 नमबर लेफ साइड में बाई और हमें जाना पड़ेगा क्योंकि रिनात्मक संक्या है और कितना दूर जाना है 6 दूर जाना है शुरू करें तो यह हो गया 1,2,3,4,5,6 घर पहुच कर पहुच गए कहां पर 0 पर जहां पहुच गए वही हमारा उत्तर हुआ तो 0 हमारा एंसर आ गया अब ध्यां से देखो बच्चो यहां पर भी हमने रिनात्मक संक्या जोड़ा तो लेफ्ट साइड में हमने मूव किया तो हमें अगर रिनात्मक संक्या जोड़नी है तो बाई और जाना है जहां से देखो यह जोड़ी प्लस 6, माइनस 6, दोनों नमबर 6 है लेकिन एक धनात्मक है, एक धनात्मक है, एक पॉजिटिव है, एक निगेटिव है तो जोड़ने पर 0 मिला समझ गए आप लोग, तब हमने क्या दिखा आंत में कि प्लस 6 और माइनस 6, अपॉजिट साइन है, उनको जोड़ दिया तो 0 आया तो ऐसे जो नमबर होते हैं बच्चों, जिसके जो संख्या समान हो, लेकिन चिन यानि इसका साइन है वो अपॉजिट है, विपरीथ है, एक धन है, देखरिण है ऐसी संख्याओं को विपरीथ संख्या कहते हैं, अपॉजिट नमबर कहते हैं और हमने देखा, दोनों अपॉजिट नमबर को जोड़ते हैं, दोनों विपरीथ संख्या को जोड़ते हैं तो उतर 0 मिलता है, यह हमेशा होगा the sum of two opposite number is 0, इसका मतलब हुआ कि प्लस थ्री में अगर हम माईनस थ्री को जोडे दोनों अपोजिट हैं तो answer कितना आएगा 0 ऐसे ही माईनस सेवन में प्लस सेवन दोनों अपोजिट है विपरीथ है उल्टा है तो answer आएगा 0 और उसी परकार कोई भी संख्या समान किन अलग-अलग है opposite है तो उनका जो addition है योग है वह zero ही आएगा तो विप्री संख्याओं का जोड हमेशा zero होता है The sum of two opposite numbers is zero, always zero चलिए अभी इनी पर आथारी देख स्वाध्य exercise है विप्री संख्याओं लिखो Find the opposite number Write the opposite number of each संख्या लिखी गई है Numbers are given Opposite number लिखना है उसके नीचे Plus 47 का opposite number आपको पता है Minus 47, very good अब बाकी इसी तरह से हमें लिखना है Minus 7 का opposite, 90 का opposite, minus 43 का opposite और 55 का opposite इन सबकी विप्रीत संख्याओं में लिखनी है तो बच्चो आपने देखा आज का lesson उसके प्रमुख मुद्धो को ध्यान से बार बार दुबारा देखकर समझने का परास केजिए क्योंकि एक बार देखने पर किसी को भी वो पोरा मुद्धा समझ में नहीं आता जैसे ही हम दो बार तीर बार देखेंगे तो हमें वह समझ में आने लगी है और इसके आगे की जानकाई जो होगी बच्चो वह निश्चिती हमारे अगले वीडियो में होगी तो उस वीडियो को देखने के लिए उसकी सुचना प्राप्थ करने के लिए जो नीचे सब्सक् रहिए थैंक्यू